नमस्कार दोस्तों आज के हमारे यूट्यूब व्लॉग में हम आपको ले जाएंगे जेसलमेर की गडियों में जहाँ पत्थरों के इन दीवारों के बीच छिबी है समय की कहानिया जेसलमेर कीले के महलों में बसी है सासी योधाओं की धरोहर और गडिसर लेके तट पर खड़ी है अपार शांती की जलक इस व्लॉग में हम इस सवलों की खोज करेंगे उनके रहस्यों को समझेंगे और जेसलमेर के रंगरूप को अपने नजरिये से देखेंगे तो आईए शुरू करें इस सफर को और जानने की कोशिश करते हैं यहां के इतिहास को फाइनली डे फाइव आज हम निकलेंगे जेसलमेर में ही है बट सिटी में जाएंगे कुछ-कुछ मेंने अट्रक्शन्स देखने तो आप तक आप वीच रास्ते में एंजॉय कीजिए इस के हिस्टी के बारे में जो में बताऊंगा आपको जैसा कि में ने बताया कि अभी हम जेसलमेर शेयर में में इन अट्रक्शन्स देखने जा रहे हैं आलग यह जैसलमेर का ही पार्ट है जो भी हमने कल श्टे किया था डेजर्ड में जैसलमेर सिटी के बारे में जनने के कुछिश करते हैं कि बेसेकली इसका जो निर्मान किया गए था एक रावल और जैसल यह जो गोशेश के लोग थे उनका था उन्हों ने इसका निर्माण किया था इस से अरसिकी का एक और खास बात यह है कि यहां का जो निर्माण है वो सन 1178 में शुरू हुआ था और उसके बाद भारत को आजाधी मिलने तक के समय तक इसी तोंच के लोगों ने यहां पर राज किया है याने कि इसका लगबग जो समय सबसे बड़े अट्रेक्शन में इसका नाम है जैसल मेर का किला और यह किला एक दूसरी नाम से भी जना जाता है इसे गोल्टन फोड कर कहते है या फिर सोने का किला बोल सकते हैं और क्यूं बोलते हैं मैं आपका आगे बताऊंगा जैसल मेर किले का निर्मण महराजा जैसल सिये द्वारा 12th सेंचुरी में किया गया था इसका उद्देश जैसल मेर की रक्षा और सुरक्षा करना था यह किला इतना बड़ा है यहाँ पर लोग रह रहे हैं मतलब होटेल दुका ने यहाँ पर चालू कर दिया है लोगों ने और अभी यह लिविंग पोर्ट हो चुका है अपना की कोई ऐसा मॉनिमेंट रहा है ज अपनी उंचाई और मजबूति के लिए प्रसिद्ध है और सालों से इसने नजाने के इतने आक्रमनों का सामना किया है अभी मैंने नोटिस किया कि जो मेरा टीशिट है इसका अल्मोस्त मैच कर रहा है आए पीले के लार से अब हम देखने जा रहें सीटी व्यू और कैनन व्यू सीटी व्यू मतलब जहां से सीटी का एक अच्छा व्यू आयगा और एक कैनन है जहां पर हम देखेंगे उस कैनन के बार में जाने की कोश्चिस करेंगे अब देखेंगे पूरा से यहां से भी लिखता है अब यह जिए अब यह जिए पूरा ना कैनन यह आप और ऐसे तो कैनन पॉइंट व्यू से ही सब को सेटी का व्यू दिख जाता है तो मुझे यह जोरी नहीं लगता है कि city view के लिए अलग से जाना चाहिए देखते हैं क्या करते हैं जाने हैं भाई ओंकर भाई city view जाएंगे ओके यह दोनोस पास-पास में ही है तो ओंकर भाई बोलते हैं चलो आपन ओंकर भाई की संते तो यहाँ पर बैसिकली चार दर्वाजे हैं चिले के अंदर आने के लिए तो उनके नाम है सूरज गनेश अक्षय और हवा तो यह सारे दर्वाजे अभी हम देख चुके हैं पिलाल यहाँ पर बहुत सरे जहें टेंपल से हैं तो एक में से आप कीचे देख पा रहे होगे एक फोर्ड बहुत ही बड़ा है और इसे जुमने में कम से कम तीन चार गंटे तो लगी जाएंगे ऐसे लग रहे हैं मुझे क्योंकि हम जैन टेंपल देखने आये थे मट्वो कहा बे पाता नहीं देखते हैं अभी किसी से पूछ से जैन टेंपल अब यहां पर हमें एक स्वार्ट मिल गया है जाप यहां भी कोई बीड नहीं है आप देख सकते हो और यह कैनन मिल गई है आप जबर्दस्त बहुत ही बढ़िया यह है इसका असली स्वरूप अरे केली की तरफ आपको इसी चाड़ तरफ ही चाड़ बंदी दिख जाएंगी जोकि प्रोटेक्शन वाल और तरह तरह काम चेना है तो यहां पर क्या करते हैं सहीनिक लोग खड़े रहे कर अगर दुश्मन आता है सामने तो उसके तेल चिड़क कर या गरम पानी डाकर उसे पीचे डखेल देते हैं ताकि केले का सुरक्षा कर सके तो महाबारत का यूद्ध खतम होने के बाद यदुवहंशी यानि कि श्री कृष्ण भगवान जी के जोब वहंशे वह सभी भी यहां जैसलमिर में आकर बस गए एक खास बात है यहां की यह है कि इस कीले को पत्थरों से नहीं बनाए गया है आप देख सकते हो इसके इसका निर्वान जो है वह एटों से किया गया था तो आप यहां पर देख सकते हो यह पूरी एट है ठीक है और इसको जोड़-जोड़के इस केले को बनाए गया था त अन्ना व्यूटिपल आर्गेट टेक्चर है जैसा हमें महारास्थ के आजन्ता वेरोल में देखने को मिलता है और ढूंटे-ढूंटे हमें यहां के सबसे खूब सूरत जैन टेंपल्स आखिर में मिल ही गए जैसलमेर किले के अंदर स्ति जैन मंदिर का इतियास बहुत इमालतो पुर्णा और रोचक है यह मंदिर जैन धर्म के प्रमुक धर्मिक सलो में से एक है और उसका निर्मान जैसलमेर किले की शुरुवती दिनों में हुआ था जैसल मेर किले के शिल्पकला और वासुशस्तर के विद्वानों ने इस मंदीर का निर्वान किया था यह मंदीर उस समय के जैन शर्वन बेले गोला के आधर पर निर्मित है जो जैन धर्म के महाविर तिर्थंकर आदिना जी के नाम पर स्तापित किया गया है जैसल मेर के इन जैन मंदिरों में विबिन्न देवी देवताओं के मूर्तियां सजी उरुप में सापित है तो बताया जाता है कि सन तेरा सो में यहाँ पर अल्लाव उद्दिन खिलजी ने बहुत बड़ा गेरा डाला था इस किल्लेवो तो बेसिकलि उसने आकरमन किया तो उसका सामना करते करते यहाँ पर कई साल बीद गए और जो राजा थे यहाँ गए उनका यहाँ पर अंत में हार हो गई और अल्लाव उद्दिन खिलजी के कंट्रोल के अंदर यह कीला आ गया कि यहाँ से जो अफगानिस्तान या फिर मिडल इससे जो कुछ भी आर्मी आती थी तो उन्हें रखने के लिए यह बहुत बढ़िया अस्तान था इसलिए यहाँ पर बहुत सारे फोर्ट्स आपको दिकाई देंगे 20-25 किलोमेटर पर आपको अलग-अलग फोर्ट्स यहां पर बिल जाएंगे वह इसलिए था कि वागती जो फॉरेन आर्मी आ रही है बाहर से उनसे प्रोडेक्शन करने के लिए थाकि यहां का जो हिस्सा है वो सही सलामत रह सेके जो जंटा है उनकी इफासत के लिए वैसे तो यहां पर आगे ऐसे लगते कि एक अलग ही सिटी में आ गए है तो इसके दुकानों से भर भरा बड़ा है तो ऐसे लगता है यह अलग सीटी में आ गए है अभी तो फिलन देखे हुए हैं सब कुछ नपस जीचे जा रहे हैं यह जो आप दर्वासे देख पा रहे हैं यह दोफा दर्वाजा है और दर्वाजा में से इसका मैंने पहले भी जिक्र किया था और इस के लिए जिस पत्तर से दिवारे बनाए गए थी वह पत्तर सिथ यहां जेसल मेर में ही मिलते हैं और कई आप तोई राजस्तान में भी कई देखने को नहीं मिलेंगे और दोफेर में एक शांदार होोटिल में चेकिन करने के बाद हम जेसलमयर फूट देखने के बाद हम्द हमरा decid होतल करने के लिए एक भूज आके हमने होटल में चेकरन गिया उसके बाद थोड़ा खाना खाया हॉटल में पेर हम ने थोड़ा आराम किया फिर आम आप चाह रहे हैं पाँटों की हमेली समूआ है तो इसका हिस्ट्रीए है कि पांच भाहीं थे हैं पाजूआ और उनकी ये हवेलिया है सबुरी एक हवेली का समूआ है इसको ये पाँटों की हमेली से अधानते हैं और हम रहे हैं यह उटल से बहे ही नज़ीक था और आप यहां की फेकलियों को देख सकते हैं बहूती शंगलिय है तो यहां पर कार ले गया आना उस्से बहेतर था कि पेदली चला जाए क्योंकि कार से हम पेदल ज्यादा आसान और ज्यादा फास चाह सकते हैं यह उंकर भाई आगे रास्ता दिकाते हुए गाइड का काम करते हैं यहाँ पर नॉर्मल से नॉर्मल घर भी देखो गे तो किसी अर्टेक्ट्चर से कम नहीं है आगे जी पट्वाओं की हविली पट्वाओं की हविली जैसलमेर का एक में एट्रेक्शन है जिसका निर्मण सवन अट्रासुपांच में किया गया था और इस हविली को बनाने में कम से कम पंच-पंच साल लग गए थे यह हविली जैसलमेर में प्राचिंतम हविलीों में से एक है और अपनी अद्वित्य शैली और कला के लिए प्रसित्त है और इस हविली में आपको बहते अकरशक और ब्यूटिफुल मीरर वर्क दिखाई देगा तो अभी अभी पटवाओं की हाविली से हम वापस जा रहे है होटल अभी तो बहुत अच्छी है मतलब स्ट्रक्चर रही क्योंकि इसका डिजाइन बहुत है यूनिक है और आपको यह कम ही देखने को मिलेगा शायद बागे तो आप वीडियो में देख चुके होंगे कि क्या क्या चीज़े आपे रखी वही है तो बेसिकली पातवाओं की जो हिस्ट्री है उससे रेलेटेड यह चीज़े है सभी कुछ और बाके तो मुझे एवरेजी लगा इतना कुछ मतलब इतना मैं इंप्रेस नहीं वह हूँ उससे आप चाहे तो देख सकते है या फिर स् इस सभी हBut आप उस्भाण इसल को देखनें कि बिखने है तो इस लेक का निर्मान किया है रावल जैसल जी ने जो यहां के पहले ही राज ऑत है जिन्नों ने यह जैसल मिरका शेर भी भी बसाया और आप जानते भी है कि जैसल मेरे का जो पूरा हिस्ट्री है वो जुड़ा हुआ है रावल जैसल जी के नाम से स्वागत है जी गड़ी सर लेक पे तो इस लेक का निर्मान इसलिए किया गया था क्योंकि राजसान जो बहुत ही सुथा प्रदेश है और यहां का जो पानी है उसका जो समस्याई इसका निवारण करने के लिए ये लेक को बनाए गया था क्योंकि राजसान में आप जानते ही है बारिश का जो प्रमान होता है व इसमें आपको राजस्तान के जैसलमेर सीटी की पूरी हिस्टरी बताई जाती है एज़स्टोरी इस तरह के कशू में ने इंडिया में पहली बार देखा है अगर आपने भी ऐसा कुछ इंडिया में देखा है इसके अलावा तो कमेंट में जरूर बताए और उसके बाद आपक का डांस भी देखने मिलेगा तो इस लेक को जरूर शाम में विजिट करना इस रूफटॉप रेस्टोरन की सबसे बेस्ट बात यह है यहां पर कैंडल लाइट डिनर चलेगा सामने में जैसलमेर फोर्ट और यहां पर मूनलाइट है तो यह देखा यह तीनों का संगम इस ड यहां का खाना बहुत ही बढ़िया है अगर आप जैसलमेर की कि बारे में आपको कैसे लगाए के कमेंट में ज़रू बखना और वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक और शेयर करना और सब्कर्व करना अगर चैनल पर नहीं हो तो सीवी नेक्स वीडियो और बाई